चाय की चमदकार से धिरेंद्र किसने साज्त्री बने बागेस्वर सरकार 24 अंते में 3 गंटे 100 ये बागेस्वर सरकार दीन भर में 3 गंटे को उमरता है भक्तो की भीड बागे सुर्धाम पहुचने के लिए कई-कई किलोमिटर तक लोग पैदल ही चलते नजर आते हैं बागे सुर्धाम परिसर में करीब 50-60,000 भक्तों का जैन सालाब उमरता है बागे सुर्धाम में बिरेंदर किसन शास्त्री, जब अपनी गद्दी पर बैठते हैं उसके बाद भक्तों की समस्या का समध्धान करते हैं लोगों को असर दब होता है, जब वो किसी को देख कर बिना पूछे पुछे कागज पर उसकी समस्या लिख देते हैं बागे स्वर्धाम में अपनी समस्याओं को लेकर कि सिर्फ गरीवी नहीं वलकि देश के बड़े बड़े नेता भी बागे स्वर सरकार से अर्शिजवाद लेने के लिए पहुचते हैं देरेंज़ के जिसास्त्री अपने दादा को हुई गुरू मानते हैं उन्हीं से ही उन्होंने राम कथा भी सिखी कह जाता है कि उनके दादा भी मंगलवार और सनिवार को दिव्धरवार लगाते थे वो भी लोगों की मन की बात जान लेते थे और उसमें भी लोग इसी तरहीं अर्जी लगाने भी आते थे अगुपदावे के 14 जून 2022 को धिरेंद्र किस्निसास्ति यानि की पागिस्टो सरकार को लंदन की संसत में तीन अवार भी दिये गे थे संत्सी रोमेनी अवार वर्ल्ड बूक अफ लंदन और वर्ल्ड बूक अफ यूरोप से भी सम्मानित किया गया है एक सक्षतकार के दोरण धिरेंद्र सास्तिरी ने बताया कि मेरा एक लक्ष है जो मुझे सोने नहीं देता है उनका लक्ष है सनातन का परचार करना हिंदों की एकता और जन्मानस की सेवा करना अब बताते की धिरेंद्र किस सास्तिरी का जन्म 4 जुलाईव 19166 को सरोज राम किरपाल गर के घर हुआ था धिरेंद्र सास्तिरी दो भाई और एक बहन है और उसमें से सबसे बड़े हैं धिरेंद्र सास्तिरी नोबर्स की उम्र में ही दादी के साथ मंदिर जाने लगे थी गौ में ही स्रीबालाजी सरकार मंदिर में उनकी दादी जी भगवान दाजगर की समाधी भी है